Hello Friends, आरंभ, जी हाँ दोस्तों, आईआईटी जेईई की कैटेगरी में अनअकैडमी आपके लिए लेके आया है आरंभ बैच। ये बैच शुरू हो रही है हमारी सेवन्थ ऑफ जनवरी से और इसमें entire course of class 11th and 12th will be covered from the basics. जी हाँ दोस्तों, जो बच्चे 2022 के लिए आईआईटी जेईई की तैयारी कर रहे हैं, जेईई मेंस एंड एडवांस की तैयारी कर रहे हैं, उन सभी बच्चों के लिए ये बैच है। और ये बैच में शुरू के दो महीनों में इलेवेंथ का पूरा सिलेबस कंप्लीट करवाया जाएगा, बेसिक से लेकर टॉप तक। इसके लिए आपको क्या करना होगा कि आरंभ की बैच ज्वाइन करने के लिए you will have to take the subscription, और सब्सक्रिप्शन लेते समय अगर आप यहाँ पर Pawan Wagh referral code use करते हैं तो यहाँ आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट भी मिल जाएगा। दोस्तों, ये जो आरंभ की बैच है, ये बैच इतनी कमाल की है कि यहाँ पर जो बच्चा अभी जो बच्चा इलेवेंथ में है वो अपना पूरा सिलेबस कंप्लीट कर लेगा दो महीनों में, और जो बाकी का सिलेबस है ट्वेल्थ का वो दो महीनों के बाद में वो बहुत अच्छे तरीके से कराया जाएगा। और एक और चीज़ यहाँ पर बता दूं मैं कि विनीत लांबा सर और कपिल राणा सर इस बैच को लीड कर रहे हैं और ये बैच बहुत कमाल की है। तो ज्वाइन कीजिए अनअकैडमी, सब्सक्रिप्शन लीजिए by using the referral code Pawan Wagh. Thank you very much.
Hello everyone, welcome to Pawan Wagh Academy. I am Ankita और आज के क्लास में हम लोग देखेंगे आपका लास्ट वाला लेक्चर इस चैप्टर का, जो कि है आपका चैप्टर नंबर थ्री। तो चैप्टर नंबर थ्री का आज है आपका लास्ट का लेक्चर, ठीक है। तो इस लेक्चर में हम लोग देखेंगे कि जो भी आपका क्रोमेटोग्राफी है उसका जो भी लास्ट वाला टाइप है जिसका नाम है Partition Chromatography, उसको देखेंगे। और साथ ही साथ जो भी हम लोगों ने इस चैप्टर में पढ़ा वो सारी चीज़ हम लोग दस मिनट के अंदर में पूरा रिवाइज़ करेंगे कि एक्चुअली वो चीज़ें क्या-क्या थी, हम लोगों ने उन चीज़ों का कब कब यूज़ किया और कैसे यूज़ करना है, ठीक है, किसका प्योरीफिकेशन करना है, सॉल्यूब इम्प्योरिटी कैसी होगी, वो सारी चीज़ें हम लोग देखेंगे। तो सबसे पहले कंप्लीट करते हैं अपने लास्ट वाले पार्ट को, जो कि है आपका partition chromatography. So let's start with partition chromatography. Partition chromatography, ठीक है। तो एक्चुअली ये जो है इसका नाम ही है आपका Partition Chromatography. तो मैंने जैसे कि आपको जब क्रोमेटोग्राफी पढ़ाया था तो उस वक्त मैंने आपको बहुत सारी चीज़ें बताई थी कि क्रोमेटोग्राफी के अंदर में हमेशा हम लोग देखते हैं दो टाइप की चीज़ें। पहला फेज़ जो होता है वो होता है आपका स्टेशनरी फेज़ और सेकेंड फेज़ जो होता है वो होता है आपका मोबाइल फेज़। जब भी आप क्रोमेटोग्राफी को एक्सप्लेन करोगे तो सबसे पहले आपके दिमाग में सिर्फ और सिर्फ दो ही चीज़ें आनी चाहिए। पहली चीज़ रहेंगी स्टेशनरी फेज़ और सेकेंड चीज़ रहेगी आपकी मोबाइल फेज़। जैसे कि लास्ट वाले क्लासेस में हम लोगों ने ये भी देखा था कि स्टेशनरी फेज़ क्या होता है, मोबाइल फेज़ क्या होता है। हम लोग को इस क्लास में भी उसका नीड लगेगा। तो जिसने भी वो प्रीवियस वाले लेक्चर्स नहीं देखे हैं, एडजॉर्प्शन क्रोमेटोग्राफी के टाइप्स नहीं देखे, तो पहले एक बार उस लेक्चर्स को कंप्लीट करो लिस्ट में जाके, उसके बाद ही इस वीडियो को कंटिन्यू करना, सो that ये वीडियो तभी आपके लिए हेल्पफुल रहेगा, राइट।
चलिए देखते हैं स्टेशनरी फेज को और मोबाइल फेज को। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि एड्जॉर्प्शन क्रोमेटोग्राफी के अंदर में जो भी आपका स्टेशनरी फेज होता है वो कैसे नेचर का था, सॉलिड नेचर का था। और मोबाइल फेज वो तो हमेशा मोबाइल फॉर्म में रहेगा, तो वो लिक्विड फॉर्म में था। लेकिन जब मैं बात करती हूँ ना इस Partition Chromatography की, जब मैं बात कर रही हूँ आपके Partition Chromatography की, तो Partition Chromatography में मैंने ये देखा कि जो भी मेरा स्टेशनरी फेज होता है ना, स्टेशनरी फेज मतलब ऐसा फेज जो कैसा होता है, फिक्स होता है, उसका नाम क्या है, स्टेशनरी फेज। तो जो भी आपका स्टेशनरी फेज होता है वो भी यहाँ पे लिक्विड ही होता है, और जो भी आपका मोबाइल फेज है ना, मोबाइल फेज वो भी आपका लिक्विड होता है। देखो मोबाइल फेज आपका हमेशा ही लिक्विड रहेगा, आप स्टेशनरी फेज के नेचर के हिसाब से डिसाइड करोगे। अगर स्टेशनरी फेज सॉलिड आ जाए तो आपकी क्रोमेटोग्राफी का टाइप क्या रहेगा, एडजॉर्प्शन क्रोमेटोग्राफी, ठीक है। अगर स्टेशनरी फेज भी लिक्विड आ जाए तो आपके क्रोमेटोग्राफी का नाम क्या रहेगा, Partition Chromatography, ठीक है। चलिए सबसे पहली चीज़ ये है कि जो भी आपका Partition Chromatography है ना, Partition Chromatography, उसी का मतलब Paper Chromatography होता है। Partition Chromatography का ही मतलब Paper Chromatography है। अगर आपको पेपर में पूछा जाए कि एक्सप्लेन Paper Chromatography, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, आपको पता होना चाहिए कि Partition Chromatography जो होता है ना, उसी को हम लोग Paper Chromatography भी बोलते हैं, ठीक है। तो दोनों का एक्सप्लेनेशन सेम रहेगा। अब सबसे इम्पोर्टेंट थिंग ये है कि आपको अगर नाम Partition Chromatography दिया है तो आप उसको Paper Chromatography समझो। रीज़न ये है क्योंकि यहाँ पे जो भी सारा का सारा आपका गेम है ना, जो भी आप यहाँ पे करने वाले हो प्रोसेस, वो सारी किसके ऊपर करने वाले हो, पेपर के ऊपर में। इसीलिए इसका नाम क्या है, Paper Chromatography. क्योंकि जितनी भी क्रोमेटोग्राफी की प्रोसीजर रहेगी यहाँ पे, जो भी प्रोसीजर रहेगी जिस पे कंपोनेंट्स का सेपरेशन होगा, वो एक पेपर के ऊपर होगा, इसलिए नाम भी क्या है, Paper Chromatography. तो अपन पार्टीशन के नाम से समझ नहीं सकते कि इसमें क्या हो रहा होगा, बट अगर आपको ये पता चल जाए कि पार्टीशन का मतलब ही पेपर होता है, तो आप आराम से इस क्रोमेटोग्राफी को अपने लैंग्वेज में एक्सप्लेन करके लिख सकते हो, क्योंकि पेपर से आपको आइडिया आ जाएंगे कि इसके अंदर में क्या यूज़ होने वाला है, पेपर। समझ में आ गया ना? चलिए इतना तो समझ में आ गया। उसके बाद हम लोग देखते हैं कि आपका स्टेशनरी फेस क्या रहेगा, मोबाइल फेस क्या रहेगा, हमें पता तो होना चाहिए ना। तो देखो इधर सबसे पहली चीज़ ये है कि जो भी आप पेपर यहाँ पे यूज़ करोगे ना, पेपर, ठीक है, उस पेपर का नाम होता है Whatman filter paper number one. Whatman filter paper नंबर वन। देखो तो ये एक्चुअली जो ये नंबरिंग दिए गए हैं ना, ये नंबरिंग अलग अलग उनके साइज़ के हिसाब से दी जाती है, जो भी पोर का साइज़ होता है उस हिसाब से उसे दिया जाता है, ठीक है। तो आपका इसका नाम है Whatman filter paper number one, क्योंकि इसको वॉटमैन नाम के साइंटिस्ट ने एक्सप्लेन किया था, राइट। तो ये जो पेपर आप यूज़ करोगे Whatman filter paper number one, आप जब वहाँ पे लिखोगे तो ऐसा मत लिखना कि Paper Chromatography में पेपर यूज़ होगा, एकदम एकदम क्या बोलेंगे उसको, जाने दो, वो आंसर सही नहीं लगेगा। तो आपको पता होना चाहिए कि पेपर का नाम कौन सा है, ठीक है। न्यूज़पेपर थोड़ी है तो पेपर का नाम देना है वहाँ पे। फिल्टर जो पेपर है उसका नाम क्या है, Whatman filter paper number one, ये पेपर आप यूज़ करते हो, ठीक है। उसके बाद आपने यहाँ पे ये देखा कि देखो ये जो पेपर होता है ना, ये वॉटमैन फिल्टर पेपर है सपोज आपका, ये है आपका Whatman filter paper number one. जब आपने इससे Whatman filter paper number one लिया है तो आपने यहाँ पे ये देखा कि यहाँ पे ना बहुत हल्के हल्के से फाइबर्स होते हैं इस पेपर के ऊपर में, और पेपर आपको दिखेगा नहीं, वो फाइबर्स बहुत माइन्यूट माइन्यूट होते हैं, बट इस पेपर के ऊपर में हल्के हल्के से ऐसे फाइबर्स होते हैं, बहुत माइन्यूट फाइबर्स होते हैं, बहुत ज़्यादा बारीक बारीक फाइबर्स होते हैं, ठीक है। तो अब क्या होता है, ध्यान देना, ये है आपके फाइबर्स जो कि पेपर के अंदर में प्रेजेंट है, ठीक है। इस फाइबर के अंदर में पता है क्या होता है, इस फाइबर के अंदर में आपका जो पानी है ना, मतलब आपका जो वाटर है वो ट्रैप हो जाता है। पानी जो है ना, पानी या वाटर वो ट्रैप हो जाता है। ये है आपके वाटर, मतलब यही है आपका क्या है, पानी। अब मुझे एक बात बताओ, पानी आपका यहाँ पे स्टेशनरी फेज रहेगा, ठीक है, मतलब जो भी आपका वाटर है ना वो स्टेशनरी फेज है। तो आप जब पानी पीते हो या आपने वाटर को अगर देखा होगा तो वाटर कैसे नेचर का होता है, लिक्विड स्टेट का। इसलिए यहाँ पे आपका स्टेशनरी फेज कैसे नेचर का है, लिक्विड। समझ में आ गया ना? तो अब आपको समझ में आया कि Partition Chromatography को ही Paper Chromatography कहा जाता है, क्योंकि इस टाइप की क्रोमेटोग्राफी में हम लोग एक पेपर का यूज़ करते हैं। हुँ? उस पेपर का नाम क्या होता है, Whatman filter paper number one. अब मुझे पता होना चाहिए कि ये जो पेपर है ये एक ऐसा पेपर है जिसमें क्या होता है, बहुत ज़्यादा बारीक बारीक फाइबर्स होते हैं, हमें दिखते नहीं है, वो बहुत माइन्यूट फाइबर्स होते हैं। और उन माइन्यूट फाइबर्स के अंदर में क्या हो रहा है, उन माइन्यूट फाइबर्स के अंदर में आपके जो भी वाटर है ना वो ट्रैप हो जा रहे हैं, वाटर के मॉलिक्यूल्स ट्रैप हो जा रहे हैं। तो वाटर के मॉलिक्यूल्स जो ट्रैप हो रहे हैं वो वाटर के मॉलिक्यूल्स ही आपके स्टेशनरी फेज की तरह एक्ट करते हैं, स्टेशनरी फेज।
ठीक है, समझ में आ गया। तो इसलिए वाटर कैसे नेचर का है, लिक्विड, इसलिए मैंने लिखा है कि stationary phase is liquid in nature. समझ में आ गया इतना? तो इतना तो आपको समझ में आ गया। अब अपन लोग डायग्रामेटिकली इस चीज़ को समझते हैं, ठीक है। पहले आप इस चीज़ का स्क्रीनशॉट ले लो। सबसे पहले आप क्या करोगे, अगर आपको इस चीज़ को डायग्रामेटिकली समझ जाना है तो आपको सबसे पहले जो काम करना पड़ेगा ना, वो काम है कि आपको यहाँ पे एक बीकर को लेना पड़ेगा, ठीक है। तो आपने यहाँ पे लिया है बीकर को, बड़े से बीकर को ले लो, अच्छे से बड़े से बीकर को। तो मैंने यहाँ पे लिया है अच्छे लंबे से बीकर को, ठीक है। ये है आपका बीकर, है ना। अब मैंने क्या किया है ना, इस बीकर के अंदर में डाला है आपके सॉल्वेंट को। ये है आपके सॉल्वेंट, ठीक है, ये है सॉल्वेंट। इस सॉल्वेंट को ही कहा जाता है क्या, मोबाइल फेस। तो हम लोग प्रीवियस वाले लेक्चर्स में भी हम लोगों ने देख चुका था, है ना, देख चुके थे हम लोग कि मोबाइल फेस क्या होता है। एक ऐसा फेस जो मूव कर सकता है, इसलिए उसका नाम क्या है, मोबाइल, क्योंकि वो मोबाइल नेचर का है, वो फ्री है टू मूव, ठीक है। तो वो है आपका सॉल्वेंट। इसका मतलब ये सॉल्वेंट आपका क्या है, मोबाइल फेस, ठीक है। सॉल्वेंट को ही कहा जाता है मोबाइल फेस। इतना समझ गया। अब मोबाइल फेस का काम तो हो गया, लेकिन क्रोमेटोग्राफी में हम लोग कौन से कौन से दो फेजेस यूज़ करते हैं, एक मोबाइल फेज और दूसरा स्टेशनरी फेज, ठीक है। अब आप क्या करोगे, देखो इधर ध्यान से, आपने जो पेपर लिया है ना, पेपर लिया है, उस पेपर को इसके अंदर में अपन को डालने का है, ठीक है। लेकिन देखो क्या रहेगा, सबसे पहले आपने ऐसे पेपर को लिया है, इस पेपर का नाम क्या है, वॉटमैन फिल्टर पेपर नंबर वन। तो आप क्या करोगे, सबसे पहले आप पेंसिल लोगे और स्केल लोगे और उस पेंसिल और स्केल से यहाँ पे एक ऐसी लाइन ड्रॉ करोगे, ठीक है। इस लाइन को बोलते हैं बेस लाइन, ठीक है। तो ये आपका क्या है, Whatman filter paper number one. हम लोगों ने ये भी एक्सपेरिमेंट किया था, बहुत इंटरेस्टिंग है, हमारे एमएससी केमिस्ट्री के और लैब में था, ठीक है। तो हम लोगों ने क्या किया ना, देखो यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ की है, इस लाइन का नाम क्या है, बेस लाइन। ये मैं पेंसिल से ड्रॉ करती हूँ। अब आपको क्या करना है, अब आपको फाइन कैपिलरी लेने का है, ठीक है। आपने एक बीकर लिया है, ठीक है। इस बीकर के अंदर में आपने क्या डाला है, इस बीकर के अंदर में आपने दो कंपोनेंट का मिक्सचर लिया है। लेटेस्ट से आपने तीन कंपोनेंट का मिक्सचर लिया है। इस बीकर के अंदर में है कंपोनेंट ए, कंपोनेंट बी और कंपोनेंट सी, और मुझे इन तीन कंपोनेंट को, ए को, बी को और सी को एक दूसरे से क्या करवाना है, सेपरेट करवाना है, ठीक है। तो तीन कंपोनेंट्स हैं इस मिक्सचर के अंदर में और मुझे उन तीनों को अलग अलग करने का है, ठीक है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगी, इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी क्योंकि मुझे इनको अलग करवाना है ना। और मैं क्या करूँगी, एक बारीक सी फाइन सी कैपिलरी होती है ना ग्लास की, एकदम इतनी सी इतनी सी साइज़ की कैपिलरी होती है, इसको बोलते हैं अपन लोग कैपिलरी, कैपिलरी बोलते हैं, ठीक है। उस कैपिलरी से आप इसका एक ड्रॉप लोगे, ठीक है, और एक ड्रॉप इस बेस लाइन के सेंटर पे यहाँ पे लगा दूंगे। समझ में आ गया? तो मैंने क्या किया है, मैंने वॉटमैन फिल्टर पेपर नंबर वन लिया है, ठीक है। उसके ऊपर मैं पेंसिल और स्केल की हेल्प से बेस लाइन को ड्रॉ किया है। हम्म? फिर मैंने क्या किया है, मैंने मिक्सचर लिया था एक बीकर में जिसमें था component A, component B, component C. अब मुझे इन तीनों कंपोनेंट को क्या करवाना है, एक दूसरे से सेपरेट करवाना है, प्यूरिफाई करवाना है, है ना। तो मैं कैपिलरी की हेल्प से इस कंपोनेंट के मिक्सचर का एक ड्रॉप लूँगी और उस एक ड्रॉप को यहाँ पे स्पॉट कर दूंगी, ठीक है। अब ये तैयार हो गया आपका पेपर। अब आप क्या करोगे, इस पेपर को इसके अंदर में लाके रख दोगे। इस पेपर को इसके अंदर में लाके रख दिया। देखो इधर, ये था आपका पेपर, ठीक है, ये है आपका पेपर। इस पेपर के ऊपर में कौन सी लाइन ड्रॉ की थी आपने, तो आपने इस पेपर के ऊपर में बेस लाइन ड्रॉ की थी, ठीक है। और उस बेस लाइन के ऊपर में आपने क्या किए थे, उस बेस लाइन के ऊपर में आपने अपने कंपोनेंट का एक ड्रॉप डाल दिया था। मिक्सचर जो भी थे आपके, ए का, बी का और सी का, ये जो मिक्सचर था ना, ये मिक्सचर आपने एक ड्रॉप यहाँ पे स्पॉट कर दिया, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिख देती हूँ मिक्सचर स्पॉटेड। जो भी आपने मिक्सचर को स्पॉट किया है कैपिलरी की हेल्प से, वो है ये वाला, ठीक है। फिर आप क्या करोगे, फिर आप इसको क्लोज कर दोगे। आपने इसको लीड से क्लोज कर दिया, ठीक है। तो इतना असेंबली आपका हो गया। तो पहले आप इस पोर्शन का स्क्रीनशॉट लो, क्योंकि हम लोग को इसको इरेज करना पड़ेगा, तभी जाके हम लोग इसके आगे वाले फेसेस देख सकते हैं। तो आई होप ये चीज़ आपकी एकदम बेस्ट तरीके से क्लियर हो गई है। फिलहाल इतना पार्ट, तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो इफ़ यू वांट। चलिए देखते हैं आगे। अब यहाँ पे क्या होगा कि जो भी आपका कंपोनेंट है, जो भी आपके मिक्सचर है अलग अलग कंपोनेंट्स का, तो ये क्या है, आपके मिक्सचर है। इस मिक्सचर के अंदर में कौन से कौन से तीन कंपोनेंट है आपके, कंपोनेंट ए, कंपोनेंट बी और कंपोनेंट सी। ये तीनों के तीनों कंपोनेंट को मुझे सेपरेट करवाना है, इसको हम लोग कहते हैं बीकर, ठीक है। अब आप कुछ समय के बाद देखो क्या देखोगे, ध्यान देना, ध्यान से समझना एकदम। देखो कुछ समय के बाद आप ये देखोगे कि सपोज इस स्पॉट के अंदर में, इस स्पॉट के अंदर में कौन से कौन से तीन कंपोनेंट है, ए, बी और सी, क्योंकि हम लोगों ने सॉल्यूशन का मिक्सचर लिया था, तो हम लोगों ने ए, बी और सी का मिक्सचर लिया था, हम्म? तो ये था आपका मिक्सचर। तो कुछ समय के बाद आपने ये ऑब्जर्व किया कि ये जो सॉल्वेंट है, सबसे पहले तो ये सॉल्वेंट भी कुछ ना कुछ ट्रैवल करता है, तो इस सॉल्वेंट का भी यहाँ पे आपको एक लाइन देखने को मिलेगा। तो ये जो लाइन होता है ये होती है सॉल्वेंट की लाइन, इसलिए इसको हम लोग क्या बोलते हैं, सॉल्वेंट फ्रंट, क्योंकि सबसे फ्रंट में जो भी आपको लाइन देखने को मिलेगी वो रहेंगी सॉल्वेंट की। ये जो सॉल्वेंट है ना, आपका जो मोबाइल फेज है वो भी कुछ ना कुछ डिस्टेंस तक के मूव होता है, ठीक है। चलिए ये तो हो गया। फिर आपने यहाँ पे ये देखा कि आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा कंपोनेंट ए, आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा कंपोनेंट बी और आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा आपका कंपोनेंट सी। तो ये है आपका कंपोनेंट ए, ठीक है, ये वाला है आपका कंपोनेंट बी और ये वाला है आपका कंपोनेंट सी, ठीक है। तो इस तरीके से आपने देखा कि जो आपका एक डॉट था जिसमें तीन कंपोनेंट का मिक्सचर था, आप देखो वो अलग अलग हो गए। तो क्या जादू हो गया ये अपने आप सारे के सारे सेपरेट हो गए? बिल्कुल भी नहीं, कुछ भी जादू वगैरह नहीं हुआ है। तो देखो यहाँ पे एक्चुअली क्या हुआ है। सबसे पहली चीज़ ये थी, अब आप लोग ध्यान से समझो इस चीज़ को। सबसे पहली चीज़ जो है ना वो आपकी ये है, आपने यहाँ पे ये ऑब्जर्व किया कि ये जो है ये है आपका मोबाइल फेज़, ठीक है, ये है आपका वॉटमैन फिल्टर पेपर नंबर वन और इस वॉटमैन फिल्टर पेपर नंबर वन के अंदर में छोटे छोटे फाइबर्स हैं, हम लोगों ने अभी देखा, और उस फाइबर के अंदर में पानी के मॉलिक्यूल्स है, मतलब वाटर है, और वाटर कौन सा फेज़ है, स्टेशनरी फेज़। तो आपने यहाँ पे ये देखा कि जब आपने इस कंपोनेंट के मिक्सचर को यहाँ पे रखा ना, तो इस सॉल्वेंट के प्रेजेंस में, इस मोबाइल फेस के प्रेजेंस में ये जो कंपोनेंट्स थे मिक्सचर के, ये राइज होने चालू हो गए, ये ऊपर ऊपर मूव होना चालू हो गए। तो जब ये ऊपर ऊपर मूव हुए तो हर कंपोनेंट का अलग अलग एब्जॉर्प्शन का रेट था, ठीक है। कुछ कंपोनेंट जो थे वो बहुत हाई ऊपर जाके एब्जॉर्ब हुए, कुछ कंपोनेंट जो थे वो एकदम कम डिस्टेंस पे हुए, और कुछ कंपोनेंट जो थे वो बहुत ज़्यादा लेस डिस्टेंस पे हुए। तो हर कंपोनेंट की अपनी अपनी कैपेसिटी थी एब्जॉर्ब होने की उस फिल्टर पेपर के ऊपर में, ठीक है। जैसे कि आपने यहाँ पे यह देखा कि ये वाला कंपोनेंट सबसे ज़्यादा राइज हुआ, फिर ये वाला कंपोनेंट थोड़ा कम हुआ, ये वाला कंपोनेंट थोड़ा कम हुआ। तो तीनों की अपनी अलग अलग कैपेसिटी है उस फिल्टर पेपर के ऊपर राइज होने की और स्टेशनरी फेस के ऊपर एब्जॉर्ब होने की, ठीक है। ये पार्टीशन हुए हैं अलग अलग। देखो तो आपने यहाँ पे ये देखा कि जो भी आपके मिक्सचर थे, मिक्सचर ऑफ कंपोनेंट जो थे वो आपने लिए थे कौन से कौन से component, A plus B plus C.
फिर आपने ये देखा कि जो भी आपके कंपोनेंट है ना, component A, component B, component C, इनका पार्टीशन का रेट कैसा है, अलग अलग, have different partition value, have different partition value, ठीक है। किसी का पार्टीशन बहुत ज़्यादा हाई लेवल पे हुआ, किसी का पार्टीशन थोड़ा ले-, कम लेवल पे हुआ, कोई कंपोनेंट का पार्टीशन बहुत ज़्यादा कम लेवल पे हुआ, इसलिए वो अलग अलग जगह पे पार्टीशन है। अब ये कंपोनेंट्स पार्टीशन हो रहे हैं उस, अ, फिल्टर पेपर के ऊपर में, इसलिए इस क्रोमेटोग्राफी का नाम क्या है, Partition Chromatography. मतलब कंपोनेंट्स का अलग अलग डिस्टेंस पे पार्टीशन हो रहा है, इसलिए क्रोमेटोग्राफी का भी नाम क्या है, Partition Chromatography. समझ में आ गया ना। और ये जो क्रोमेटोग्राफी है इसको पेपर भी कहा जाता है, क्योंकि ये क्रोमेटोग्राफी हम लोग किसके ऊपर में कर रहे हैं, Whatman filter paper number 1 के ऊपर में, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया। फिर आपने यहाँ पे ये देखा कि तीनों के तीनों कंपोनेंट जो थे ना, कंपोनेंट्स ए, कंपोनेंट बी और कंपोनेंट सी, वो कैसे हो गए, are separated, are separated on Whatman filter paper number 1। Whatman filter paper number 1 के ऊपर में उनका सेपरेशन हो गया, ठीक है। और सेपरेशन हो गए, आपने इन तीनों कंपोनेंट्स को अलग-अलग कर लिया। तो देख लो, इस चीज़ का स्क्रीनशॉट ले लो इफ़ यू वांट, ठीक है। तो आप इन चीज़ों को देख सकते हो। अब सबसे इम्पोर्टेंट थिंग ये है कि इसका नाम है क्रोमेटोग्राफी, और क्रोमा मतलब क्या होता है, कलर। तो आपने यहाँ पे ये देखा कि तीनों कंपोनेंट्स का देखो अलग-अलग कलर है। किसी कंपोनेंट का कलर ब्लू है, किसी का रेड है, किसी का ब्लैक है। ज़रूरी नहीं है कि यही तीन कलर रहेंगे, मेरे पास ये तीन मार्कर थे इसलिए मैंने इससे लिखा। कंपोनेंट्स के अलग-अलग कलर होते हैं, तो आप उन अलग-अलग कलर के हिसाब से आइडेंटिफाई कर सकते हो कि हाँ ये वाला कंपोनेंट ये कलर का है, इसका मतलब ये, ये कंपोनेंट होगा, ये वाला ये कलर का है मतलब ये दूसरा कंपोनेंट है और ये तीसरा कंपोनेंट है। और ये बहुत अच्छा पैटर्न ऑप्टेन होता है, आप लोग एकदम बेस्ट तरीके से देख सकते हो, ठीक है। अब अपन लोग देखते हैं Retention Factor को, ठीक है। आई होप Partition Chromatography एकदम बेस्ट तरीके से आपका हो गया है। तो एक बार देखते हैं, Partition Chromatography का नाम होता है Paper Chromatography भी, क्योंकि इसके अंदर में अपन Whatman filter paper number 1 use करते हैं। दूसरी चीज़, यहाँ पे आपका, अ, जो भी आपने कंपोनेंट का मिक्सचर लिया है उसका सेपरेशन किस बेसिस पे हो रहा है, on the basis of partition, इसलिए इसका नाम क्या है, Partition Chromatography. चलिए देखते हैं Retention Factor को। चलिए अब देखते हैं हम लोग।
सबसे पहली चीज़, Retention Factor का एक फॉर्मूला है, उस फॉर्मूले को देखते आप डेफिनेशन उससे खुद फ्रेम कर सकते हो, है ना। तो Retention Factor को हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं आर एफ से, और हमेशा याद रखना ये जो एफ है ये बेस में रहेगा, ऐसा नहीं कि आर के बाजू में लिख दिया ऊपर लिख दिया। हर चीज़ को लिखने का एक पैटर्न है, अपने हिसाब से नहीं लिख सकते। एक बात हमेशा याद रखना, केमिस्ट्री आपके हिसाब से कभी नहीं चलेगी, आपको केमिस्ट्री के हिसाब से चलना पड़ेगा, ठीक है ना। तो ये आर एफ, एफ आपका नीचे रहेगा, ठीक है। चलिए अब इस आर एफ का फॉर्मूला क्या होता है वो देखते हैं। आर एफ का फॉर्मूला होता है आपका distance travel by the solute from the baseline, ठीक है, जो भी डिस्टेंस ट्रैवल हो रहा है by the solute from the baseline to the, मतलब divided by the distance travel by the solvent from the baseline, ठीक है। फिर आपने ये देखो यहाँ पे क्या देखा, आपने यहाँ पे ये देखा कि अगर मुझे Retention Factor को डिफाइन करना है तो मैं लिखूंगी Retention Factor is define as, ठीक है। हम लोग को डेफिनेशन को रट्टा नहीं मानना है, जो भी हमको दिख रहा है बस हमको वही लिखना है। तो ये क्या है, रेशो है, it is define as the ratio. किसका रेशो है ये? Ratio of distance travel by the solute from the baseline, ratio of distance travelled by the solute from the baseline. समझेंगे हम लोग इस चीज़ को, ठीक है। तो ये क्या है, रेशो है, distance travel by the solute from the baseline to the distance travel by the solvent from the baseline, to the distance travel by the solvent from the baseline, ठीक है। तो क्या आपको डेफिनेशन को रट्टा मानना पड़ा? नहीं, बस अगर आपको फॉर्मूला पता है तो आपने डेफिनेशन खुद ब खुद ही लिख दी, है ना। चलो ये चीज़ तो समझ में आ गई। अब इसको अप्लाई कैसे करना है वो भी तो हमें पता होना चाहिए ना कि हम लोग को इसको अप्लाई कैसे करेंगे। आपको इतना याद रखना है कि ऊपर सॉल्यूट लिखना है, नीचे में सॉल्वेंट। अगर आपको बाकी सब तो आप मन से पूरा कर सकते हो, सिर्फ आपको ये पता होना चाहिए कि Retention Factor का जब भी फॉर्मूला लिखने का है तो ऊपर सॉल्यूट ही आना चाहिए, नीचे में सॉल्वेंट ही आना चाहिए, ठीक है ना। चलिए देखते हैं अब हम लोग।
सपोज अगर मैं आपके इस वॉटमैन फिल्टर पेपर नंबर वन को ले रही हूँ, ध्यान से समझना, ये है आपका वॉटमैन फिल्टर पेपर नंबर वन, ठीक है। और मैंने आपको जैसे कि बताया था कि जब भी हम लोग वॉटमैन फिल्टर पेपर नंबर वन लेते हैं, ये है आपका वॉटमैन फिल्टर पेपर नंबर वन। तो मैंने यहाँ पे ये देखा कि हम लोग यहाँ पे एक लाइन को ड्रॉ करते हैं, है ना, एक पेंसिल से स्केल की थ्रू लाइन ड्रॉ करते हैं। इस लाइन का नाम क्या होता है, बेस लाइन। क्यों? क्योंकि ये लाइन आपने सबके बेस में ड्रॉ की है, है ना। फिर आपने यहाँ पे ये देखा था कि आप इसके नीचे में कुछ सॉल्वेंट लेते हो बीकर के अंदर में, बिल्कुल सेम है। देखो अब ध्यान से समझना, मैंने आपको ये बोला था कि ये जो सॉल्वेंट है ना, ये सॉल्वेंट भी कुछ डिस्टेंस ट्रैवल करता है, तो ये है आपके सॉल्वेंट का डिस्टेंस। कंपोनेंट्स जो है वो तो राइज होंगे, लेकिन कंपोनेंट से पहले आपने यहाँ पे ये देखा कि ये जो सॉल्वेंट है ना, ये सॉल्वेंट भी आपका कुछ ना कुछ डिस्टेंस ट्रैवल करता है। तो ये जो डिस्टेंस ट्रैवल हुआ ये किसने किया है, सॉल्वेंट ने, इसलिए इसका नाम क्या होता है, सॉल्वेंट फ्रंट। क्योंकि ये जो आपने देखा ना, ये सबसे ऊपर है, सबसे फ्रंट में, इसलिए इसका नाम क्या है, सॉल्वेंट फ्रंट। और किसने ये डिस्टेंस ट्रैवल किया है, सॉल्वेंट ने किया है, मोबाइल फेज ने किया है, इसलिए इसका नाम क्या है, सॉल्वेंट फ्रंट। फिर आपने ये देखा था कि आपके बेस कंपोनेंट के ऊपर आपने जो भी कंपोनेंट लगाए थे ना, वो कंपोनेंट भी सेपरेट हुए थे। तो सपोज अगर मैं लिखती हूँ ये है आपका ए कंपोनेंट, सपोज मैं ये लिखती हूँ कि ये है आपका बी कंपोनेंट। अभी फिलहाल दो ही कंपोनेंट लेते हैं, ठीक है। तो ए कंपोनेंट का डिस्टेंस जो है बेस लाइन से वो है एक्स, ठीक है। बी कंपोनेंट का जो डिस्टेंस है बेस लाइन से वो है वाई, ठीक है। और सॉल्वेंट का जो डिस्टेंस है बेस लाइन से वो आप ले लो ए, ठीक है। तो समझ में आया? तो हम लोगों ने क्या किया, हम लोगों ने इसलिए तो बेस लाइन को ड्रॉ की थी ताकि हम लोग डिस्टेंस मेजर कर सके। तो हम लोग क्या करते हैं, स्केल लेते हैं और स्केल से मेजर करते हैं कि कितना डिस्टेंस है। हम लोगों ने भी किया था। तो आपका ये कंपोनेंट जो इसने एक्स डिस्टेंस ट्रैवल किया है, इस वाले रेड वाले कंपोनेंट ने वाई डिस्टेंस ट्रैवल किया है बेस लाइन से, और जो भी आपका सॉल्वेंट है उसने बेस लाइन से कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया है, ए। तो अगर मुझे Retention Factor लिखवाना है, Retention Factor मतलब अगर मुझे निकालना है retention factor for A component, और दूसरा मुझे लिखना है retention factor for B component, ठीक है। अब समझना, अगर मुझे Retention Factor निकालना है ए कंपोनेंट के लिए, ए कंपोनेंट के लिए, तो Retention Factor का फॉर्मूला होता है distance travel by the solute from the baseline. मेरे को ए कंपोनेंट का निकालना है, तो ए कंपोनेंट की अगर मैं बात करूँ ना, ये है आपका, let us से, ये है आपका ए कंपोनेंट।
ये है आपका, ये जो है ना, ये ए कंपोनेंट है, ये आपका है बी कंपोनेंट। और ये डिस्टेंस को मैं कुछ और ले लेती हूँ, नहीं तो आप कंफ्यूज होंगे। लेट अस से इस डिस्टेंस को मैं डी ले लेती हूँ, ठीक है, समझो कंफ्यूजन नहीं होगा। ये है आपका ए कंपोनेंट। तो इस ए कंपोनेंट ने इस बेस लाइन से कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया, देखो इधर ए कंपोनेंट ने कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया, एक्स, इसलिए मैंने ऊपर में क्या लिखा है, एक्स, ठीक है। सॉल्वेंट ने कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया है बेस लाइन से, डी। समझ में आ गया ना, क्योंकि Retention Factor क्या होता है, रेशो होता है distance travel by the solute to the distance travel by the solvent. फिर आपने यहाँ पे ये देखा कि अगर मुझे Retention Factor निकालना है बी कंपोनेंट के लिए, तो बी कंपोनेंट जो है वो कितना डिस्टेंस ट्रैवल कर रहा है बेस लाइन से, वाई। देखो B component Y distance travel कर रहा है। फिर आपका डिवाइडेड है to the ratio divided by the distance travel by the solvent. Solvent ने कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया है, डी। तो इस तरीके से आप Retention Factor भी निकाल सकते हो ए कंपोनेंट का और बी कंपोनेंट का। तो ले लो इस चीज़ का भी स्क्रीनशॉट। चलिए अब अब तक, अब ये आपका यहाँ पे चैप्टर तो ख़त्म होता है। जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि हम लोग ये चैप्टर होने के बाद में इस चैप्टर का पूरा का पूरा रिवीजन देख लेंगे, क्योंकि इस चैप्टर में बहुत सारी थेरोटिकल चीज़ें, राइट। तो हम लोग को एटलीस्ट एक क्लियर आइडिया चाहिए कि हम लोग को कौन सा वाला जो भी टेक्निक है वो कौन से एग्जाम्पल में यूज़ करना है, कैसे टाइप का सैम्पल रहेगा, इम्प्योरिटी कैसे रहेंगी। तो वैसे तो टेक्स्ट बुक में आपके लिए कोई भी चार्ट नहीं दिया है, लेकिन मैं आपको पाँच मिनट के अंदर में या तीन या चार मिनट के अंदर में इस चार्ट को एक्सप्लेन करके बतवा रही हूँ कि चार्ट में एक्चुअली कौन सी प्रोसेस को हम लोग कहाँ पे यूज़ करेंगे, ठीक है। सो देखते हैं उस चार्ट को। जो ये चार्ट देखेगा ना उसका ये चैप्टर एकदम क्लियर तरीके से अंडरस्टैंड, मतलब ये हो जाएगा, ठीक है, क्लैरिफाई हो जाएगा, ठीक है। देखते हैं हम लोग। सबसे पहला मेथड जो हम लोगों ने देखा था Filteration का। सबसे पहला मेथड क्या था आपका, Filteration. तो यहाँ पे मैं लिखती हूँ आपके मेथड का नेम, कि आपके मेथड का नाम क्या था, है ना। और यहाँ पे मैं लिखती थी, यहाँ पे मैं आपका लिख देती हूँ कि यूज़ when, आपको उस टेक्निक को कब यूज़ करना है। तो पहला वाला आपका रहेगा मेथड का नेम और दूसरा वाला रहेगा कि आप उस टेक्निक को यूज़ कब करोगे, ठीक है। मेथड का नेम ही होता है आपकी टेक्निक, ठीक है। तो अगर मुझे Filteration करवाना है तो मैं Filteration कब करवाऊंगी, जब आपके सब्सटेंस के साथ में इनसॉल्यूबल इम्प्योरिटी हो, ठीक है। When insoluble impurity are present with substance, अगर सब्सटेंस के साथ में आपकी इनसॉल्यूबल इम्प्योरिटी प्रेजेंट, प्रेजेंट हो ना, इनसॉल्यूबल इम्प्योरिटी, ठीक है, तो अब आप Filteration करवाओगे, ठीक है। दूसरी बात, आप Filteration Under Suction कब कराएंगे? Filteration Under Suction, ऐसा टेक्स्ट बुक में कोई भी चार्ट नहीं दिया है, बट मैंने आपके लिए ये चार्ट बनवाया, बनाया है ताकि आपको ये चार्ट, मतलब इससे आपको याद रहे कि क्या क्या कब आएगा।
Filteration Under Suction, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि सक्शन का ही मतलब क्या होता है, प्रेशर। तो कहना मुझे ये है कि आप इस टाइप का Filteration कब करवाओगे, when efficient and fast filtration is to be done. अगर आपको Filteration का प्रोसेस बहुत फास्ट करवाना है और बहुत एफिशिएंट करवाना है तो आप Filteration को कब कराओगे, अंडर सक्शन। ठीक है, ये हुआ आपका Filteration Under Suction. हम लोगों ने ये सब डिटेल में स्टडी किया था, बट मैं आपको बता रही हूँ ताकि आपको अब याद रहे। ठीक है, फिर हम लोगों ने देखा था आपका डिस्टिलेशन। डिस्टिलेशन में आपका फर्स्ट टाइप था Simple Distillation. डिस्टिलेशन से पहले हम लोगों ने Crystallization देखा था ना, तो हम लोग Crystallization को देखते हैं। तो Crystallization में हम लोगों ने क्या देखा था, Crystallization कब करवाया था हम लोगों ने, जब आपके सब्सटेंस के साथ में सॉल्यूबल और इनसॉल्यूबल दोनों टाइप की इम्प्योरिटीज़ होंगी। ठीक है, when soluble and insoluble impurities, अगर आपके दोनों के दोनों इम्प्योरिटीज़ जो है वो प्रेजेंट है ना, are present with the substance, तब आप Crystallization करवाते हो। ठीक है, इतना समझ में आ गया। फिर आपने देखा आप Fractional Crystallization कब करवाते हो, हम लोगों ने सब प्रोसेस देखी थी। ठीक है ना, फिर मैंने ये बताया कि आप Fractional Crystallization कब करवाएंगे, जब आपको दो कंपोनेंट्स को एक दूसरे से सेपरेट करवाना है, तो ऐसे केस में आप Fractional Crystallization का यूज़ करोगे। When two components are to be separated, जब आपको दो कंपोनेंट को एक दूसरे से सेपरेट करवाना है ना, are to be separated from each other, ठीक है, तब आप Fractional Crystallization का यूज़ करवाओगे। ठीक है, फिर उसके बाद हम लोगों ने देखा था Simple Distillation. आप Simple Distillation कब करवाओगे, जब आपको दो लिक्विड को एक दूसरे से सेपरेट करना है, लेकिन उनकी बॉइलिंग पॉइंट का डिफरेंस कैसा रहेगा, बहुत ज़्यादा। व्हेन टू लिक्विड, जब आपको दो लिक्विड को एक दूसरे से सेपरेट करवाने का है, ठीक है, when two liquids are to be separated, अगर हमको दो लिक्विड को एक दूसरे से सेपरेट करवाने का है, having very high difference in boiling point, having very high difference in boiling point, तो अगर आपको दो लिक्विड को एक दूसरे से सेपरेट करवाने का है जिनका बॉइलिंग पॉइंट का डिफरेंस कैसा है, बहुत ज़्यादा, जैसे कि पानी और एसीटोन, तो आप Simple Distillation का यूज़ करोगे, ठीक है। उसके बाद आपने देखा था Fractional Distillation, Fractional Distillation. Fractional Distillation का आप कब यूज़ करते हो? जब आपको दो लिक्विड को एक दूसरे से सेपरेट करवाने का है जिनकी बॉइलिंग पॉइंट का डिफरेंस कैसा है, बहुत ज़्यादा लो, जिनकी बॉइलिंग पॉइंट का डिफरेंस बहुत ज़्यादा लेस है, ठीक है। तो मैं लिखूंगी when two liquid are to be separated having very less difference in boiling point. अगर बॉइलिंग पॉइंट का जो भी डिफरेंस है ना वो है बहुत ज़्यादा लेस, अगर बॉइलिंग पॉइंट का डिफरेंस जो है वो बहुत ज़्यादा लेस है तो ऐसे केस में हम लोग आपका Fractional Distillation वाली टेक्निक को यूज़ करेंगे, ठीक है। उसके बाद में लास्ट में हम लोगों ने देखा था Distillation Under Reduced Pressure, Distillation Under Reduced Pressure. तो हम लोग Distillation Under Reduced Pressure कब करवाते? जब जो भी आप लिक्विड ले रहे हो अगर उसका बॉइलिंग पॉइंट बहुत ज़्यादा हाई है तो ऐसे केस में आप Distillation Under Reduced Pressure वाली टेक्निक का यूज़ करोगे, ठीक है। When the liquid have very high value, have very very higher value of boiling point, अगर उसके बॉइलिंग पॉइंट का वैल्यू जो है वो बहुत ज़्यादा हाई है तो ऐसे केस में आप Distillation Under Reduced Pressure वाली टेक्निक का यूज़ करेंगे। देखो ये जो चार्ट है ना, ये सबसे मैं आपको इस चार्ट का डायमंड ये जो है ये चार्ट के फॉर्म में दे रही हूँ, ठीक है। ये चार्ट जो है ना ये आपके पूरे के पूरे चैप्टर को एक्सप्लेन करता है। आप कितनी भी प्रोसेस पढ़ लो, अगर आपने इस चार्ट को देख लिया तो आपको समझ में आ जाएगा कि आपको कौन सी प्रोसेस का कब और कहाँ पे यूज़ करना है, ठीक है। तो ये चार्ट बुक में तो दिया नहीं, मैंने स्पेशली आपके लिए फ्रेम किया है, ठीक है। Thank you very much for watching this video. Here your chapter and ये वाला चैप्टर आपका खत्म होता है। If you want the notes of this chapter, क्योंकि ये चैप्टर तो पूरा थ्योरेटिकल है तो इतना सारा टेक्स्ट बुक से तो पढ़ना पॉसिबल नहीं है, तो आप लोग नीचे कमेंट में, अ, मेंशन कर सकते हो। Thank you very much.